समास के भेद। बच्चों, आज हम समास के विषय में जानेंगे और समझेंगे कि समास के कितने प्रकार के भेद होते हैं और सभी भेदों की परिभाषा जानेंगे। समास के भेद। समास के छह भेद होते हैं, जो कि इस प्रकार हैं। तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, अव्ययी भाव समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास। तत्पुरुष समास। जिस समास में उत्तर पद प्रधान होता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। तत्पुरुष समास में समस्त पद बनाते समय विभक्ति चिन्हों का लोप हो जाता है। समस्त पद समास विग्रह, हथकड़ी, हाथ के लिए कड़ी, देशवासी, देश के लिए वासी, यश प्राप्त, यश को प्राप्त, ग्रामगत, ग्राम को गया हुआ। उपभेद, तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। कर्मधारय समास, इस समास के दोनों पदों में विशेषण विशेष्य अथवा उपमेय उपमान का संबंध होता है तथा उत्तर पद प्रधान होता है। समस्त पद समास विग्रह, महादेव, महान है जो देव, महात्मा, महान है जो आत्मा, नील गगन, नीला है जो गगन, काली मिर्ची, काली है जो मिर्च। सिंह पुरुष में पुरुष उपमेय और सिंह उपमान है। कभी-कभी विशेष्य पहले और विशेषण बाद में भी आ सकता है, जैसे पुरुषोत्तम, पुरुष जमा उत्तम, विशेष्य विशेषण। द्विगु समास, इस समास का पूर्व पद संख्यावाची होता है तथा समस्त पद किसी समूह का बोध कराता है। समस्त पद समास विग्रह, चौमासा, चार मासों का समूह, तिरंगा, तीन रंगों का समाहार, चवन्नी, चार आनों का समूह, त्रिशूल, तीन शूलों का समूह। अर्थ की दृष्टि से यह समास समूहवाची होता है।
अव्ययी भाव समास। जिस समस्त पद में पूर्व पद अव्यय हो तथा उसके योग से बना समस्त पद भी अव्यय बन जाए, वह अव्ययी भाव समास कहलाते हैं। समस्त पद समास विग्रह। भर पेट पेट भरकर। आजीवन, जीवन भर। प्रतिदिन, हर दिन। बेमन, बिना मन के। द्विरुक्ति वाले शब्द भी अव्ययी भाव समास होते हैं, जैसे दिनों दिन दिन के बाद दिन, रातों रात रात ही रात में। बहुव्रीहि समास, जिस समास में न तो पूर्व पद प्रधान होता है और न ही उत्तर पद होता है, बल्कि कोई तीसरा पद प्रधान होता है, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। समस्त पद, समास विग्रह, दशानन, दस हैं आनन जिसके, रावण, चतुर्भुज, चार हैं जिसकी भुजा, विष्णु, मीनाक्षी, मछली के समान आँखों वाली, अजात शत्रु, जिसका शत्रु पैदा नहीं हुआ है। इस समास का समस्त पद किसी अन्य पद का विशेषण होता है। द्वंद्व समास। इस समास में दोनों ही पद प्रधान होते हैं। इसका विग्रह करने पर योजक शब्दों का प्रयोग होता है। समस्त पद, समास विग्रह, रात दिन, रात और दिन, दही बड़ा, दही और बड़ा, छोटा बड़ा, छोटा और बड़ा, दादा दादी, दादा और दादी। कभी-कभी और शब्द का अर्थ समान वस्तुओं के समूह को प्रकट करता है, जैसे नर और नारी। आओ दोहराएँ। समास के छह भेद होते हैं। तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, अव्ययी भाव समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास।